Hi friends, welcome है हमारे यूट्यूब चैनल्स पे। आज हम आपके लिए लेकर आए हैं टेस्ट नंबर टेन। ये फ्रेंड्स हमारा टेस्ट नंबर दस है। इस पे हम बात करेंगे प्रथम भारतीय नोबेल पुरस्कार विजेता। काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है टॉपिक, अक्सर एग्जाम्स में यहाँ से क्वेश्चन एक पूछ लिया जाता है। मोस्टली लोग क्या करते हैं, करंट तैयार के करके जाते हैं करंट अफेयर, लेकिन क्या करते हैं पास्ट के जो भी नोबेल पुरस्कार विजेता होते हैं उन्हें नहीं पढ़ते। खासकर जो पढ़ना चाहिए प्रथम बार किसे मिला था, मतलब फर्स्ट टाइम में किसे मिला था, ये कई बार एग्जाम्स में यहाँ से क्वेश्चन पूछ लिया जाता है, अक्सर पूछा जाता है सभी एग्जाम्स में। और ये क्वेश्चन सभी जितने competitive एग्जाम हैं आप देख सकते हैं अपनी स्क्रीन पर, सभी के लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। Okay, RRB, NTPC, all state nursing exams, PCS, railway, SSC, police, UP triple S C, UP NHM, MP NHM, MPPSC, DSSB, Delhi police, CDS, NDA सभी के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं ये क्वेश्चन। चलिए स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है आपकी स्क्रीन पर, पढ़ लें आप और अपना आंसर बताएं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, साहित्य के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार प्राप्त करने वाले प्रथम भारतीय कौन थे? Who was the first Indian to receive the Nobel Prize in the field of the literature? कौन थे? कमेंट करिए अपना आंसर। अगर आपको आंसर आया करे तो आप अपने आंसर बताया करें और लास्ट में बताएं आपने कितने क्वेश्चन सही किए। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा। रविन्द्रनाथ टैगोर जी को साहित्य के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार मिला था। ओके, ये प्रथम भारतीय थे जिन्हें पहली बार नोबेल पुरस्कार दिया गया था। किस क्षेत्र में दिया गया था? साहित्य के क्षेत्र में। कई बार एग्जाम्स में पूछा गया है कि जो रविन्द्रनाथ टैगोर को साहित्य के ये पूछा गया था, रविन्द्रनाथ टैगोर को जो पुरस्कार दिया गया था वो किस फील्ड में दिया गया था और कौन से ईयर में दिया गया था। ओके, तो ये बात ध्यान रखनी है आपको। नोबेल पुरस्कार प्राप्तकर्ता जो प्रथम भारतीय थे वो वो थे रविन्द्रनाथ टैगोर और किस क्षेत्र में दिया गया था? लिटरेचर के फील्ड में कहें या साहित्य के क्षेत्र में। ओके, यहाँ पर आप देख लें, जब भी पूछा जाता है कि एग्जाम से क्वेश्चन बनता है कि जो इनको साहित्य के क्षेत्र में दिया था तो क्या किया था, इन्होंने एक बुक लिखी थी। कौन सी बुक लिखी थी? गीतांजलि। क्वेश्चन में ये पूछा जाता है किस बुक पर दिया गया था। इन्होंने बहुत सारी बुकें लिखी हैं रविन्द्रनाथ टैगोर जी ने, लेकिन इनकी ये काफ़ी इंपॉर्टेंट बुक है गीतांजलि, तो इस पर दिया गया था। ये एक लिटरेचर है या साहित्य है, ठीक है, तो इस बुक के ऊपर इन्हें दिया गया था। क्या? साहित्य पुरस्कार या लिटरेचर्स पुरस्कार दिया गया था, लिटरेचर्स प्राइज दिया गया। तो ध्यान में रखना है, इनकी जो बुक है जिस पर दिया गया था नोबेल प्राइज, गीतांजलि नाम है उस बुक का, और रविन्द्रनाथ टैगोर जी को दिया गया था, साहित्य के क्षेत्र में दिया गया था। क्वेश्चन नंबर टू पढ़ लें यहाँ से। एक क्वेश्चन और पूछा जाता है, साहित्य के क्षेत्र में प्रथम नोबेल पुरस्कार विजेता जो रविन्द्रनाथ टैगोर जी थे, इनको किस वर्ष दिया गया था? ये in which year was the first Nobel Prize the field of the literature given to Rabindranath Tagore, किस वर्ष दिया गया था?
ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। 1913 में दिया गया था, 1913 में दिया गया था। इन्हें साहित्य के क्षेत्र में दिया गया था। किसे दिया गया था? रविन्द्रनाथ टैगोर को जी को दिया गया था। कब दिया गया था? 1913 में दिया गया था। अगर आप लिखना चाहें तो लिख सकते हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है ये क्वेश्चन। ओके, क्वेश्चन नंबर है टू, जो अक्सर पूछा जाता है। क्वेश्चन नंबर टू, जितने प्रथम होते हैं बहुत पूछे जाते हैं। ओके, तो ध्यान में रखना है इनको। क्वेश्चन नंबर थ्री पे दिया गया, चिकित्सा के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार प्राप्त करने वाले प्रथम भारतीय कौन थे? Who was the first Indian to receive Nobel Prize in the field of the medicine? कौन थे वो? पढ़ लें आप क्वेश्चन को अच्छे से, फिर अपना आंसर बता सकते हैं आप। क्वेश्चन नंबर थ्री, अब बताएं अपना आंसर। इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा। किसे दिया गया था? हरगोविंद खुराना को दिया गया था। डॉक्टर हरगोविंद खुराना कभी मिलता है ऑप्शन में, कभी मिलता है हरगोविंद खुराना, तो ध्यान रखना है हरगोविंद खुराना को प्रथम भारतीय थे जिन्हें चिकित्सा के क्षेत्र में या मेडिसिन के फील्ड में नोबेल पुरस्कार दिया गया था। ठीक है, ये पहले भारतीय थे, ये बात ध्यान रखना है। और एक बात और ध्यान रखें कि इन्हें किस फील्ड में, में जो दिया गया था वो किस ईयर्स में दिया गया था, इनको जो दिया गया था वो कौन से ईयर्स में दिया गया था, ये बहुत पूछा जाता है एग्जाम्स में। जब भी आपसे ईयर पूछा जाए तो आप बताएंगे उन्नीस सौ अड़सठ में, 1968 में नोबेल पुरस्कार जो दिया गया था चिकित्सा के क्षेत्र में हरगोविंद खुराना को, वो दिया गया था उन्नीस सौ अड़सठ में, 1968 में दिया गया था। तो ईयर भी याद रखना है, कई बार ईयर्स एग्जाम्स में पूछे गए हैं। क्वेश्चन नंबर है फोर, ये प्रथम बार जिन्हें दिया गया है आपको इन पे बहुत फोकस करना है। क्वेश्चन नंबर फोर पे दिया गया है, भौतिक शास्त्र में नोबेल पुरस्कार प्राप्त करने वाले प्रथम भारतीय कौन थे? Who was the first Indian to receive the Nobel Prize in physics? क्या होगा इसका राइट आंसर? ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है, चंद्रशेखर वेंकट रमन को दिया गया था भौतिक शास्त्र में, या भौतिक विज्ञान कहें या भौतिक शास्त्र कहें या फिजिक्स कहें, तो ठीक है, तो ध्यान में रखना है आपने, चंद्रशेखर वेंकट रमन को दिया गया था भौतिक शास्त्र में प्रथम नोबेल पुरस्कार। ये पहले भारतीय थे जिन्होंने नोबेल पुरस्कार प्राप्त किया था। किस वर्ष दिया गया था ये बात ध्यान में रखनी है, कई बार एग्जाम्स में मैचिंग के लिए आ जाते हैं, public service commission, SSC, army, सभी में पूछ लिया जाता है कि जो चंद्रशेखर वेंकट रमन को भौतिक शास्त्र में प्रथम पुरस्कार दिया गया था वो किस वर्ष दिया गया था, तो ये 1930 में दिया गया था, 1930 में दिया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फाइव, पढ़ लें आप, अपना आंसर बताएं। क्वेश्चन नंबर फाइव, यहाँ पर क्वेश्चन नंबर फाइव पे दिया गया सुब्रह्मण्यम चंद्रशेखर को भौतिक शास्त्र में नोबेल पुरस्कार किस वर्ष दिया गया था? ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये भी एग्जाम्स में बहुत पूछा जाता है। In which year Subrahmanyan Chandrasekhar was given the Nobel Prize in physics? इन्हें जो दिया गया था, ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा उन्नीस सौ तिरासी में, 1983 में दिया गया था सुब्रमण्यम चंद्रशेखर को। ओके, इन्हें एस चंद्रशेखर के नाम से भी जाना जाता है, तो ध्यान में रखना है, एस चंद्रशेखर जब भी मिले तो इसका मतलब इन्हें उन्नीस सौ तिरासी में नोबेल पुरस्कार दिया गया था। लेकिन जब पहले वाले बंदे की बात करेंगे कि फर्स्ट टाइम किसे दिया गया था भौतिक शास्त्र में, किस भारतीय को, तो इनको दिया गया था चंद्रशेखर वेंकट रमन को। ठीक है, तो इनमें दोनों में ध्यान रखना है आपको, क्योंकि मिलते जुलते हैं थोड़ा काफ़ी सा, तो इस पर ध्यान रखना है थोड़ा। और हाँ, एक बात और ध्यान में रखिए, कभी-कभी क्या होता है, जो ये नाम लिखा है इसे पूरा ना लिख के शॉर्टकट में लिखा जाता है, इसे सी वी रमन भी कहा जाता है। क्या? सी वी रमन। तो आपको ध्यान में रखना है, सी वी रमन को पहली बार जो पुरस्कार मिला था फिजिक्स के क्षेत्र में, सबसे पहले सी वी रमन को मिला था। ठीक है, तो सी वी लिख दिया जाता है, पूरा नाम चंद्रशेखर वेंकट रमन नहीं मिलता। ठीक है, तो रमन को दिया गया था। कभी-कभी किस चीज़ के लिए दिया गया था, इन्होंने रमन प्रभाव की खोज की थी, ठीक है, रमन इफेक्ट के बारे में बताया था, प्रकीर्णन के बारे में। ठीक है, तो इनको दिया गया था उन्नीस सौ तीस में पहली बार। जब दोबारा दिया गया पुरस्कार फिजिक्स के क्षेत्र में, वो चंद्रशेखर, ये सुब्रह्मण्यम चंद्रशेखर को दिया गया था उन्नीस सौ तिरासी में। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखें, कभी-कभी दोनों दिए जाते हैं एग्जाम्स में। क्वेश्चन नंबर है सिक्स, क्वेश्चन नंबर सिक्स पे दिए गए अर्थशास्त्र के क्षेत्र में प्रथम नोबेल पुरस्कार विजेता कौन थे? Who was the first Nobel Prize winner in the field of the economics? कौन थे? ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा, अमर्त्य सेन थे। ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है, कई बार पूछा जा चुका है एग्जाम्स में। प्रथम है, फर्स्ट है, इसलिए बहुत पूछा जाता है, इसे इग्नोर ना किया करें आप। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा, अमर्त्य सेन को अर्थशास्त्र के क्षेत्र में या इकोनॉमिक्स के फील्ड में दिया गया था। इसका ईयर भी बहुत पूछा जाता है, किस वर्ष दिया गया था, तो उन्नीस सौ अट्ठानवे में, 1998 में दिया गया था। किसे? अमर्त्य सेन को दिया गया था। ओके, तो अमर्त्य सेन कभी-कभी इस तरह मिलता है, तो ध्यान में रखना है, अमर्त्य सेन इस तरह, यही सही है इस तरह। ठीक है, यहाँ पर अमृत इस तरह लिखेंगे आप अगर लिखना चाहें तो, आपको इतना तो गेस लग ही जाएगा कि अमर्त्य सेन लिखा है। ओके, इन्हें पहला पुरस्कार दिया गया था अर्थशास्त्र के क्षेत्र में। कब दिया गया था? उन्नीस सौ अट्ठानवे में दिया गया था, 1998 में दिया गया था। क्वेश्चन नंबर है सेवन, शांति के क्षेत्र में प्रथम नोबेल पुरस्कार विजेता कौन थे या थी? Who was the first Nobel Prize winner in the field of the peace? Peace मतलब होता है शांति के क्षेत्र में, तो किसे दिया गया था? ऑप्शन से इसका राइट आंसर होगा मदर टेरेसा को दिया गया था। बहुत बार पूछा गया एग्जाम्स में, इन्हें मिशनरी ऑफ द चैरिटी के नाम से भी जाना जाता है। किस नाम से? The missionary of the charity के नाम से जाना जाता है। किसे? मदर टेरेसा को। किस फील्ड में दिया गया था पुरस्कार? शांति के क्षेत्र में दिया गया था। कई बार एग्जाम्स में पूछा जाता है जो मदर टेरेसा को पुरस्कार दिया गया था वो किस फील्ड में दिया गया था। क्वेश्चन किसी भी प्रकार से बनाया जा सकता है, तो ध्यान रखना है, क्वेश्चन को अच्छे से पढ़ लेना। ओके, अब बात करें यहाँ पर किस ईयर में दिया गया था, 1979 में दिया गया था, ठीक है, उन्नीस सौ नवा, उन्नीस सौ उन्यासी में दिया गया था, ठीक है, 1979 में दिया गया था। ईयर भी आपको ध्यान में रखना है कि किस वर्ष किसे दिया गया था। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे बात कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर है एट, ये हमारा लास्ट क्वेश्चन है। अभी तक नोबेल पुरस्कार कुल कितने क्षेत्रों में दिया जाता है? How many field have the Nobel prize have been awarded so far. तो कितने क्षेत्रों में अभी तक जो दिया जाता है, कितने फील्ड में दिया जाता है? ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा, सिक्स फील्ड में दिया जाता है, छः क्षेत्रों में दिया जाता है, सिक्स फील्ड में अभी तक जो दिया जाता है नोबेल पुरस्कार वो केवल छः क्षेत्रों में दिया जाता है। कई बार एग्जाम्स में पूछा गया है कि नोबेल पुरस्कार कुल कितने क्षेत्रों में दिया जाता है, छः क्षेत्रों में दिया जाता है, सिक्स फील्ड में दिया जाता है। चलिए बात कर लेते हैं वो कौन कौन सी फील्डें हैं, ठीक है। यह पुरस्कार देखो, शांति के क्षेत्र मतलब पीस में, साहित्य के क्षेत्र में, भौतिक विज्ञान के क्षेत्र में, रसायन विज्ञान या केमिस्ट्री, चिकित्सा मतलब मेडिसिन, अर्थशास्त्र या इकोनॉमिक्स के क्षेत्र में दिया जाता है। ये आप देख लें यहाँ पर ये छः फील्ड हैं, one two three four five six, इन्हीं क्षेत्रों में अभी तक नोबेल पुरस्कार दिया जाता है। एक क्वेश्चन बनता है, ऑप्शन में बहुत दिया जाता है, निम्न में से किस फील्ड में नोबेल पुरस्कार नहीं दिया जाता। तो ऑप्शन में हमेशा खेल होता है, क्या खेल के क्षेत्र में नहीं दिया जाता। मोस्टली लोग क्या करते हैं, खेल को सोचते हैं कि नोबेल पुरस्कार खेल में दिया जाता है, लेकिन नोबेल पुरस्कार स्पोर्ट या गेम या खेल में नहीं दिया जाता, इस बात का ध्यान रखना है, ठीक है। इनके अलावा नहीं दिया जाता किसी में भी, अभी तक नहीं दिया जाता। ये शांति के क्षेत्र में साहित्य, भौतिक विज्ञान, रसायन विज्ञान मतलब केमिस्ट्री और चिकित्सा, अर्थशास्त्र, इनमें दिया जाता है, खेल के क्षेत्र में नहीं दिया जाता। और थोड़ी सी बातें कर लें यहाँ पर, समझ लें इनसे रिलेटेड कई तथ्य होते हैं। नोबेल फाउंडेशन द्वारा स्वीडन के वैज्ञानिक जो थे अल्फ्रेड नोबेल, इनकी याद में नोबेल पुरस्कार दिया जाता है। किनकी याद में? अल्फ्रेड नोबेल की याद में। ये एक रसायन विज्ञान के काफ़ी बड़े विशेषज्ञ थे और भौतिक विज्ञान के भी, ठीक है। यहाँ पर 1901 में, 1901 से क्या हुआ था, नोबेल पुरस्कार की शुरुआत हुई थी, देना स्टार्ट किया था। इनकी अठारह सौ पंचानवे में मृत्यु हुई थी और तभी वसीयतनामा में इन्होंने लिखा था कि जो भी हमारी राशि है, जो भी हमने पैसा कमाया है, दौलत कमाई है, तो उस पैसे से क्या होगा, नोबेल पुरस्कार दिए जाएंगे। मतलब लोगों को क्या किया जाता है, अब इनकरेज किया जाएगा और लोगों को अवार्ड दिए जाएंगे। ओके, तो 10 दिसंबर अठारह सौ पंचानवे को इनकी मृत्यु हुई थी, तो इन्हीं के बरसी पर 10 दिसंबर को ही नोबेल पुरस्कार दिए जाते हैं, प्रतिवर्ष दिए जाते हैं। तो ये बात ध्यान में रखनी है, किन किन क्षेत्रों में दिए जाते हैं, साहित्य, ये लिखा शांति, साहित्य, भौतिक विज्ञान, रसायन विज्ञान, चिकित्सा, अर्थशास्त्र के क्षेत्र में दिया। ये विश्व का सबसे सर्वोच्च पुरस्कार है, बहुत चर्चा में रहता है। ये विश्व जो नोबेल पुरस्कार होता है ये दुनिया का सबसे सर्वोच्च पुरस्कार है। सर्वोच्च मतलब होता है सबसे ऊंचा पुरस्कार है। नेक्स्ट पॉइंट यहाँ पर समझ ले, यह पुरस्कार मरणोपरांत नहीं दिया जाता। मरणोपरांत का मतलब होता है मरने के बाद नहीं दिया जाता। कई बार पब्लिक सर्विस कमीशन में पूछा जाता है क्या यह पुरस्कार मरणोपरांत दिया जा सकता है? नहीं, यह पुरस्कार मरणोपरांत नहीं दिया जाता, मतलब मरने के बाद नहीं दिया जाता। लेकिन यदि किसी व्यक्ति को यह पुरस्कार देने की घोषणा हो चुकी है, क्योंकि घोषणा कब होती है? अक्टूबर महीने में होती है। अक्टूबर महीने में घोषणा की जाती है और 10 दिसंबर को पुरस्कार बांटे जाते हैं। तो ध्यान में रखनी है, अगर बाय the way व्यक्ति की घोषणा हो गई है, डिक्लेरेशन हो गया, अनाउंसमेंट हो गया कि फला व्यक्ति को पुरस्कार दिया जाएगा, लेकिन उसकी अचानक मृत्यु हो गई या किसी कारणवश उसकी मृत्यु हो गई, तो उसके किसी भी रिश्तेदार को या रिलेशन या उसके किसी भी रिलेटिव को ये पुरस्कार दिया जा सकता है। लेकिन मरणोपरांत मान लो कि कोई व्यक्ति का डेथ हो गया, अगर सोचो कि उसको डिक्लेयर किया जाए या अनाउंस किया जाएगा पुरस्कार देने के लिए नोबेल पुरस्कार, तो ये मरणोपरांत नहीं दिया जाता। बाय the way announcement हो गया हो, घोषणा हो गई हो, बाद में केवल उसको लेना लेना हो तो ठीक है, उसके किसी भी परिवार के रिश्तेदार को दिया जा सकता है। ओके, नेक्स्ट पॉइंट यहाँ पर समझ लें। दूसरा लिखा है नोबेल पुरस्कार जो वितरण समारोह होता है हर साल स्टॉकहोम, कहाँ? स्टॉकहोम स्वीडन में आयोजित किए जाते हैं। ठीक है, ये यूरोपियन कंट्री हैं, तो इन पर भी थोड़ा ध्यान रखना है आपको। फिर है जो नोबेल पुरस्कार प्रदान करती हैं कौन कौन सी संस्थाएं प्रदान करती हैं। एक ही संस्था नहीं है, इनकी कई संस्थाएं। देखिए आप, the Royal Swedish Academy of the Sciences, ये भौतिक विज्ञान, अर्थशास्त्र और रसायन रसायन शास्त्र में, मतलब फिजिक्स, केमिस्ट्री और इकोनॉमिक्स में कौन सी इंस्टीट्यूशन देता है? ये the Royal Swedish Academy of the Sciences के द्वारा इन तीन क्षेत्रों में नोबेल पुरस्कार दिए जाते हैं। अब जब बचता है चिकित्सा के क्षेत्र या मेडिसिन का क्षेत्र, मेडिकल के फील्ड में, मेडिकल के फील्ड में देता है द कोरोलिंसा इंस्टीट्यूट, ये एक इंस्टीट्यूट का नाम है, संस्था का नाम है, जो औषधि या मेडिसिन या चिकित्सा के क्षेत्र में देता है नोबेल पुरस्कार। नेक्स्ट है एक, ये पॉइंट मेंशन है यहाँ पर, नॉर्वेजियन या द नॉर्वेजियन नोबेल समिति, ये शांति के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार प्रदान करती है। शांति के क्षेत्र में जो नोबेल पुरस्कार करती है प्रदान, वो होती है द नॉर्वेजियन नोबेल समिति। सभी के लिए अलग अलग है, ठीक है, किसी के लिए एक ही संस्था नहीं देती, तो ध्यान में रखना है। The Royal Swedish Academy of the Sciences भौतिक विज्ञान, फिजिक्स, अर्थशास्त्र, इकोनॉमिक्स और ये रसायन शास्त्र का मतलब केमिस्ट्री में, इसके लिए तीन के लिए ये जिम्मेदार है, एक के लिए और एक के लिए ये जिम्मेदार है। नॉर्वेजियन जो नोबेल समिति है शांति के क्षेत्र में देती है। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर चैनल पे नए हैं इसे सब्सक्राइब कर सकते हैं, लाइक करें, क्योंकि हम डेली एक टेस्ट सीरीज अपलोड करते हैं जो आपके एग्जाम्स के लिए काफ़ी बेहतर होगी। ओके, आप धीरे धीरे यहाँ प्रैक्टिस करते रहें, क्योंकि प्रैक्टिस के लिए क्वेश्चन दिए जाते हैं, आप ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस किया करें, इससे आपका नॉलेज बढ़ेगा और आप हैबिचुअल हो जाएंगे एग्जाम्स के प्रति। तो इसलिए आपको ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करना है। ओके, और आपको शीघ्र ही सफलता मिलेगी। Thanks for watching friend, thank you, bye bye.